Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे lubricating ऑयल्स के बारे में। इंडस्ट्रीज में यूज होने वाले कुछ कॉमन ग्रेड्स के lubricating oil के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे कि 320, 460, 68 hydraulic ऑयल्स, इन सब के बारे में थोड़ा-थोड़ा डिस्कस करेंगे। जो सबसे कॉमन यूज होता है, सबसे ज़्यादा यूज होता है, उसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ल्यूब्रिकेशन के लिए इंडस्ट्रीज में बहुत सारे ग्रेड्स के, अलग-अलग विस्कोसिटी ग्रेड्स के ऑयल्स का इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में कुछ कॉमन को हम डिस्कस करने वाले हैं। ऑयल्स हैं तो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री में अगर कोई ऑयल यूज़ किया जाता है तो वो है oil 320, जिसे कि ई पी 320 भी कहा जाता है। ये एक extreme pressure industrial gear oil है, जिसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल स्मॉल और मीडियम स्पीड और मीडियम साइज और स्मॉल साइज के गियर बॉक्स में किया जाता है इंडस्ट्रीज में। तो दोस्तों, मीडियम लोड और, अ, स्मॉल जो गियर बॉक्सेस हैं, जो कि, अ, कम स्पीड में और मीडियम स्पीड में ऑपरेट करते हैं, उन गियर बॉक्स में हेलिकल गियर बॉक्स हो, चाहे वो worm and wheel gear box हो, इस टाइप के ऑयल का 320 ग्रेड का ऑयल सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आपके चाहे कन्वेयर बेल्ट्स के गियर बॉक्स हों या फिर कुछ छोटे इक्विपमेंट्स के गियर बॉक्स हों, यहाँ पर सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इंडस्ट्री में अगर कोई ऑयल होता है तो वो होता है 320, चाहे वो स्टील इंडस्ट्री हो, चाहे वो सीमेंट इंडस्ट्री हो या फिर और पावर इंडस्ट्री हो, कोई सी भी इंडस्ट्रीज हो। नेक्स्ट है आपका gear oil 460, warm gear oil 460 भी कहा जाता है। ये भी एक्सट्रीम प्रेशर IndustrialOil है। इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है कुछ स्मॉल गियर बॉक्स जो कि कोल्ड कंडीशन में काम कर रहे हो, जैसे कि जहां पर बहुत ही कम तापमान है, ऐसे जगह पर इस्तेमाल किया जा रहा है वहां पर। और इसके अलावा बड़े जो मल्टी स्टेज गियर बॉक्स होते हैं वहां पर
460 ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है।
जो काफ़ी बड़े हेलिकल गियर होते हैं, compound helical gear box, multi stage gear box, बड़े गियर बॉक्स में इसकी विस्कोसिटी जो है वो ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू 320। नेक्स्ट है आपका hydraulic oil 68। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले hydraulic oil जो हैं वो है आपका 68। ज-, जितने भी हाइड्रोलिक सिस्टम है, जैसे कि हाइड्रोलिक पावर पैक हो गया, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट हो गया, हाइड्रोलिक पंप्स यहाँ पे लगे होते हैं और हाई प्रेशर जो डेवलप करता है और फ्लूइड के प्रेशर से मैकेनिकल वर्क को जहाँ पर हम करते हैं, यानी कि जहाँ पर हाइड्रोलिक सिस्टम्स, हाइड्रोलिक सिलेंडर्स लगे होते हैं, वहाँ पर hydraulic oil का इस्तेमाल किया जाता है और सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है 68 का। इसके अलावा hydraulic oil 46 का भी इस्तेमाल किया जाता है और अलग-अलग ग्रेड्स भी हैं। तो ये कुछ कॉमन थे।
जिनका इस्तेमाल इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादा किया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।